Hello दोस्तों, आज आपके सामने एक बार फिर से KNOWLEDGE INFO के YouTube channel पर आपका सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज मैं आपको एक सहारा और सेविक से जुड़ी एक नई जानकारी देने के लिए आज फिर से आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। तो आज हम बात करते हैं सहारा की। सहारा और सेबी की जो भी चीज़ें हमारे पास आज की डेट में चल रही हैं, तो उसमें करीब करीब सभी लोगों को ये चीज़ तो मालूम ही हो चुकी है कि भाई इस समय किसी के पेमेंट्स नहीं हो पा रहे हैं, सहारा किसी का पेमेंट नहीं कर पा रहा है। चूँकि इन सब चीज़ों में अगर देखा जाए तो सन 2012 में जो हियरिंग हुई थी सहारा और सेबी की, तो उसमें सेबी ने यही बोला था कि मतलब सहारा फ्रॉड कर रही है और अपनी स्कीमों से वो अपनी स्कीमों में जो चीज़ें दे रही है वो उस तरीके से ना देकर वो अलग तरीके से इन्वेस्टमेंट करवा रही है। जबकि सहारा का कहना है कि भाई हमने जो भी इन्वेस्टमेंट लोगों से लिए हुए हैं उसको मैं खुद जो जो टाइम पे होता जा रहा है मैं उसकी मैच्योरिटी देता चल रहा हूँ। लेकिन अगर आप बात करें तो सन 2013 से करीब करीब पेमेंट लोगों के रुके हुए हैं और अभी भी वो पेमेंट लोगों के नहीं हो पाए हैं। तो उसका सबसे बड़ा रीज़न ये रहा है कि जो सहारा और सेबी का जो एक वर्चस्व जो चल रहा है, जो एक मतलब प्रतिस्पर्धा जो चल रही है दोनों की, कि सेबी का कहना अलग है कि आप पेमेंट करिए, सहारा का कहना है कि मैंने पेमेंट कर दिए हैं, कुछ ही बचे हुए हैं। तो इस तरीके की जो चीज़ें चल रही हैं, तो इसमें कितनी सच्चाई है और कितनी अफवाहें इस चीज़ में फैली हुई हैं, ये आज की डेट में कोई नहीं जानता है। लेकिन जिस तरीके से ये चीज़ें स्टार्ट हुई थी, जो मतलब बॉन्ड्स सहारा कंपनी ने अपने जो मल्टीपल बॉन्ड्स निकाले थे, तो सेबी ने इसको अवैध करार दिया है कि मतलब ये बॉन्ड्स भी लीगल हैं जो कि नहीं होने चाहिए। लेकिन इन्हीं बॉन्ड्स के ज़रिए इन्वेस्टमेंट हुए और लोगों के पेमेंट भी हुए। अगर हम बात करें उसके थोड़े से पहले की, तो उसके पहले अगर देखा जाए तो सहारा का नाम एक तरीके से बिकता था। अगर किसी से भी अगर आप बात करते हैं कि सहारा कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है, तो आदमी फट से बोलता था ठीक है भैया आप बताएं हमको और मैं उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार रहूँगा। और जनरली लोग उसमें तैयार होते थे क्योंकि उनको ये लगता था कि हमारा जो भी हमारा पेमेंट जा रहा है सहारा के किसी भी स्कीम पे जा रहा हो, चाहे आरडी पे जा रहा हो, चाहे एफडी पे जा रहा हो, चाहे एमआईएस पे जा रहा हो, तो लोगों को विश्वास था कि हमें पेमेंट टाइम टू टाइम मिल रहे हैं या मिलेंगे। लेकिन जब से सेबी का बीच में आया कि मतलब उसने बोला कि भाई आप जो भी पेमेंट्स ले रहे हैं उसको इलीगल तरीके से ले रहे हैं, तो ऐसे तो इन्वेस्टर का मतलब लॉस हो रहा है, इसमें आप ऐसा करें कि आप सारे पेमेंट्स लोगों को वापस कर दें।
नहीं होती है, क्योंकि कोई भी इन्वेस्टमेंट जब लिया जाता है तो उसके पीछे बहुत बड़े बड़े रीजन्स होते हैं और उन रीजन को देखते हुए भाई कोई भी कंपनी अगर बड़े बड़े फंड्स उठाती है तो कहीं ना कहीं उसको भी इन्वेस्टमेंट करती है, ताकि मैं उसी इन्वेस्टमेंट से आप लोगों के मतलब या इन्वेस्टर को उनके पेमेंट किए जा सकें। एक जो इंटरेस्ट रेट जो चल रहा था उस समय वो भी बहुत अच्छा था, तो लोगों को विश्वास था कि भाई जिस तरीके से सहारा हमको पेमेंट्स करवा रही है तो उस तरीके से आदमी बिना कुछ सोचे समझे मतलब उसमें इन्वेस्ट कर देता था। उसको ये विश्वास था कि हमारा पेमेंट कहीं से भी कहीं नहीं जाएगा, बल्कि हमारा एक तरीके से पेमेंट पूरी तरह से सुरक्षित है। लेकिन जब से सेबी के इसमें दखलंदाजी हुई है तब से हमारे पेमेंट्स पे रोक लग गई है। क्योंकि सेबी ने जितने भी सहारा के जो खाते थे, बैंक खाते सारे फ्रीज करवा दिए हैं और उस पर भी ऑडिट बैठा दिया कि मतलब आपने पेमेंट क्यों नहीं किए, जबकि सहारा का कहना है कि मैंने करीब करीब 50 से 70% पेमेंट मैंने कर दिए हैं। अब लेकिन उसके प्रूफ जो मांगे जा रहे हैं वो उस तरीके से नहीं मिल पा रहे हैं जो मिलने चाहिए थे। चीज़ें सब चेंजेस हुई, पेमेंट कन्वर्ट हुए, सारा क्यू शॉप में पेमेंट कन्वर्ट हुआ, ये भी सब रातों रात हुए, सब पेमेंट कन्वर्ट किए गए ताकि एक कंपनी से दूसरी कंपनी में ये सारा पेमेंट टेक ओवर हो जाए। लेकिन धीमे धीमे सहारा की मुसीबतें कम नहीं होती रहीं बल्कि बढ़ती चली गईं। अभी हाल में सहारा इंडिया फाइनेंशियल कॉरपोरेशन का लाइसेंस निरस्त कर दिया गया। Real estate के जो प्रोजेक्ट थे वो बंद हो गए, चूँकि लोगों को जो पेमेंट लिए गए थे प्रोजेक्ट के लैंड के लिए वो प्रोजेक्ट भी उनको नहीं मिले। मतलब कि जो उन्होंने पेमेंट लिए थे कि भाई हम आपको लैंड देंगे या आपको हम अपार्टमेंट देंगे, उस तरीके से जो वादे किए गए थे वो अब पूरे नहीं हो पा रहे हैं। तो इसको देखते हुए कुछ शहरों में इसके ऑफिस को भी बंद कर दिए गए हैं। दूसरा, सहारा इंडिया फाइनेंशियल कॉरपोरेशन के जो लाइसेंस था उसको भी निरस्त कर दिया गया है कि आगे इस तरह से कोई भी उस पर पेमेंट ना लिया जा सके। आज जिस तरीके से स्थिति बनी हुई है सहारा की, तो आने वाले समय में जबकि चूँकि इन्होंने अपने न्यूज़पेपर में करीब अगर ऑल ओवर इंडिया देखें तो 114 न्यूज़पेपर्स में उन्होंने अपने अलग अलग विज्ञापन दिए कि भाई आपका पैसा सुरक्षित है, जहां आप लोगों ने इतने समय तक धैर्य रखा है तो थोड़े समय तक और भी धैर्य रखें ताकि मैं आप लोगों के पेमेंट करवा सकूं, आपका पैसा पूरी तरह से सुरक्षित है, ये भी विश्वास दिलाया गया। लेकिन पैसा कितना सुरक्षित है भाई, जब किसी इन्वेस्टर को उसका पेमेंट अगर नहीं मिलता है तो कैसे मान लिया जाए कि मेरा पेमेंट सुरक्षित है।
KNOWLEDGE INFO के यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आप जिस तरीके से हमारे वीडियोस या मेरी जानकारियों को शेयर कर रहे हैं, देख रहे हैं, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। आपका प्यार इसी तरह हमको मिलता रहे, ये हमारी गुजारिश है। और दोस्तों, हमारे इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी बोले कि चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि उनको भी एक नई से नई जानकारियाँ मिलती रहें। आपका जो प्यार हमें जिस तरीके से मिल रहा है, आप अपने कमेंट्स हमको डालते हैं तो मैं कोशिश करता हूं कि उस कमेंट्स का रिप्लाई आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करता हूं, लेकिन इतने कमेंट्स होते हैं कि सभी को हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन मैं कोशिश करता हूं कि मैं जितनी ज़्यादा ज़्यादा आपके कमेंट्स को सॉर्ट आउट कर सकूं। ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात रहती है कि आप लोग मेरे वीडियो को देखते हैं, पसंद करते हैं। तो दोस्तों, मेरे वीडियो को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारे यूट्यूब चैनल जो KNOWLEDGE INFO का है उसको ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपका प्यार हमको इसी तरीके से मिलता रहे और मैं नए नए चीज़ों को लेकर आपके सामने एक बार फिर से उपस्थित होता रहूँ। तो दोस्तों, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद दोस्तों।
ध्यान नहीं दे रहा है और ना ही किसी के पेमेंट्स कर रहा है, बल्कि वो 15% इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग वो पेमेंट्स और भी सहारा ग्रुप से मांग रहा है, ताकि वो अपने अकाउंट में पहले वो जितना भी डिपॉजिट है जो 62,200 करोड़ का है वो पूरा कर सके। उसके बाद पेमेंट किस तरीके से करेगा वो सेबी ही जानता है। लेकिन यहाँ पे लड़ाई सेबी और सहारा की चल रही, लेकिन उसमें जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं या जो हमारे एडवाइज़र्स हैं वो उसमें पूरी तरह से पिस रहे हैं, क्योंकि सबका एक अच्छा खासा पैसा सहारा ग्रुप में लगा हुआ है और लोगों ने एक जो पेमेंट का जो इन्वेस्टमेंट किया था वो बहुत ही सिक्योर को देखते हुए किया था कि सहारा में हमारा कोई भी पैसा नहीं डूबेगा और हमें जिस समय ज़रूरत होगी हमें सहारा से वो पेमेंट मिलेगा। लेकिन आज उसी को बिल्कुल उलट हो गया है, जो कि किसी को भी पेमेंट नहीं मिल पा रहा है और हमारा जो भी इन्वेस्टर है या एडवाइज़र है वो बहुत परेशान है इस समय। तो मेरी ये गुजारिश रहेगी सहारा से या सेबी से कि भाई किसी भी तरीके से इन्वेस्टर को उनके पेमेंट देने की व्यवस्था कराई जाए, ताकि अगर इन्वेस्टर को उनका पेमेंट मिलेगा तो एक बार फिर से उसी तरीके से सहारा का जो एक वर्चस्व कायम हुआ था पहले, उसी तरह से वो फिर से एक वर्चस्व कायम होगा और आगे उनको इन्वेस्टमेंट फिर से मिलने शुरू हो जाएंगे। लेकिन उसके लिए पहले हमको इन्वेस्टमेंट जो हमारे लिए गए हैं उनको वापस करना पड़ेगा, तभी हमारा एक विश्वास फिर से लोगों पे जमेगा और लोग हमारा फिर से विश्वास जीतेंगे और हमारे को फिर से वो पेमेंट देने शुरू करेंगे। चाहे वो किसी वे में हो सकते हैं, चाहे आरडी में हो सकता है, एमआईएस में हो सकता है या एफडी में हो सकता है।
तो दोस्तों बात करते हैं कि सहारा समूह की इस तरीके से जो पेमेंट मांगे गए हैं वो इस तरीके से वो इलीगल हैं, गलत हैं, ये सहारा जी ने बोला हुआ है। लेकिन सेबी का कहना ये है कि अभी भी हमको ये पेमेंट चाहिए ताकि हम इन्वेस्टर का पेमेंट करेंगे, लेकिन विथ इंटरेस्ट के साथ। लेकिन जो इसमें इंटरेस्ट मांगा है वो बहुत ही ज़्यादा लगा के मांगा गया है, जिसको सहारा सिंह ने कहा है कि भाई ये इतना इंटरेस्ट तो लगा के देना पॉसिबिलिटी नहीं है, और जो उन्होंने जितना भी पेमेंट मांगा था वो ऑलरेडी सहारा सेबी अकाउंट में पहले से ही जमा किया जा चुका है। लेकिन सेबी ने अभी तक किसी को भी पेमेंट नहीं किए हैं, और जो पेमेंट किए हैं वो नाम मात्र हैं, तो उसको अगर इसमें ना ही जोड़ा जाए तो बहुत बड़ी बात है। तो आने वाले समय में हम लोग के पेमेंट सेबी करेगी या सहारा करेगी, वो किस तरह से करेगी, तो ये तो आने वाला समय ही बताएगा। और जो भी नई जानकारी मेरे को प्राप्त होती है मैं एक बार फिर से आपके सामने रूबरू होऊंगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। तो KNOWLEDGE INFO के यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर से आपके सामने उपस्थित हुआ एक नई जानकारी के साथ। अभी कुछ सूत्रों से ये मालूम हुआ है, कुछ न्यूज़ चैनल्स पे ये मालूम हुआ है कि सहारा ने ये दावा किया है कि जो सेबी ने जो डिमांड की है पेमेंट की वो पूरी तरह से गलत है। अगर बात करते हैं तो करीब जो एक प्रिंसिपल राशि करीब 24,200 करोड़ की जो मांगी गई थी, तो ऑलरेडी सहारा समूह ने उस राशि में करीब 22,000 करोड़ रुपए ऑलरेडी जमा किया जा चुका है। मतलब सहारा सेबी अकाउंट में 22,000 करोड़ का जो अमाउंट है वो जमा किया जा चुका है। लेकिन यहाँ पे अभी बात आ रही है कि वहाँ पे ये हो रहा है कि सेबी का कहना है कि करीब आप 62,600 करोड़ रुपए का भुगतान करें। तो ये भुगतान इस तरीके से लगा हुआ है कि जो उन्होंने पेमेंट किया हुआ है उस पर वहाँ से पीछे से वो 15% रेट ऑफ इंटरेस्ट से ब्याज को ऐड करके वो मांग रहे हैं। चूँकि सारा सुब्रता जी का कहना है कि ये एक तरीके से गलत है कि इस तरीके की जो अमाउंट मांगा गया है वो पूरा पूरा गलत है। भाई जो पहले जो सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसाइड किया था कि 24,200 करोड़ सहारा सेबी अकाउंट में जमा किया जाए, तो उसको देखते हुए सहारा समूह ने या सहारा समूह जो ग्रुप था तो उसने सहारा सेबी अकाउंट में करीब 22,000 करोड़ रुपए का डिपॉजिट कर दिया। लेकिन सेबी द्वारा आज भी वो डिमांड की जा रही है कि 62,200 करोड़ रुपए का भुगतान किया जाए, जो कि 15% इंटरेस्ट के साथ उसमें जो इंटरेस्ट है वो भी ऐड किया हुआ है। अब यहाँ पे जो हमारे सुब्रत राय सहारा जी हैं उनका कहना है कि ये डिमांड पूरी तरीके से गलत है। इन्होंने उस पर याचिका भी दायर की थी, लेकिन उस पर कोई विचार नहीं किया गया। और ये बोला गया है कि अगर वो इस तरीके का भुगतान अगर वो नहीं करते हैं तो चूँकि जो पैरोल पे उनको जो रिहा किया गया है तो फिर से उनकी पैरोल की जो रिहाई को वापस ले लिया जाएगा और फिर से उनको जेल में डाल दिया जाएगा।
तो अभी भी ये एक संशय बना हुआ है कि जब जितनी रकम मांगी जा रही है वो रकम ऑलरेडी सहारा सेबी अकाउंट में डाली जा चुकी है और उससे अगर सेबी चाहे तो वो अपने मतलब सहारा के जो भी इन्वेस्टर्स हैं जिनके पेपर्स कंप्लीट हैं या जिनके पेपर उनके पास आए हैं तो उनके पेमेंट वो कर सकती है। लेकिन अभी भी करीब अगर मान के अगर हम लोग बात करते हैं तो करीब 0.8% के ही पेमेंट हुए हैं इन्वेस्टर के। तो अभी तो बाकी पूरा ब्रैकेट खाली पड़ा हुआ है और जो हमारा पेमेंट है वो ऑलरेडी वहाँ पे उनके अकाउंट में पड़ा हुआ है और डिमांड कंटिन्यू बनी हुई है कि इतना पेमेंट आप डिपॉजिट करें। तो चूँकि सुब्रत राय जी ने ये भी बोला है कि भाई जब हमसे जितनी डिमांड की गई थी मैंने ऑलरेडी करीब करीब उतना पेमेंट वहाँ पे डिपॉजिट कर दिया है, तो अगर जो मैंने पेमेंट डिपॉजिट किया पहले आप उससे पेमेंट तो करें आगे के।